इसके पहले कि हम आज का वीडियो शुरू करें मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि आपका ये पसंदीदा चैनल 10,000 सब्सक्राइबर्स को क्रॉस कर चुका है दोस्तो जिया दोस्तो और ये संभव हो पाया है आप सभी के प्यार और सहकार की वज़े से तो इसलिए मैं आप सभी का अपने तह दिल से शुक्रियादा करता हूँ और उमीद रखता हूँ कि आने वाले पविशे में भी आपका यह प्यार बना रहेगा तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं आज हम जा रहे हाथी नीमाता वाटरफॉल और जन्धनुमान मंदिर हाथी नीमाता की वडोजरा से दूरी करीबन 78 किलोमीटर है जिसको पूरा करने में करीबन 2 घंटे लगते हैं और पावागड से इसकी दूरी करीबन 35 किलोमीटर है जिसको आप 1 घंटे में पूरा कर सकते हैं यहाँ पर पहुंचने के बाद आपको दो जगे यहाँ पर देख सकते हो एक रास्ता नीचे की तरफ जा रहा है जो हाथिनी माता का जो गुफा है वहाँ पर जाता है और एक रास्ता उपर पहाडी के उपर जाता है तो हमने सबसे पहले पहड़ी पे जाने का फैसला किया यहां से करीबन एक किलो मिटर की एक साधारन चड़ाई है वैसे तो कोई भी चड़ जाएगा क्योंकि रास्ता जो है वो ठिक ठाक बना हुआ है तो आपको उपर जाने में कोई ज़ादा परिशानी नहीं होगी हाथीनी माता वाटरफॉल के नाम से ही यह जगा दिखाई देगी और अगर आपको यहां पर आना भी है तो अगर आप गूगल मैप पे हाथीनी माता वाटरफॉल डालेंगे तो आप यहां पर आसानी से पहुंच जाएंगे और जैसे कि आप देख सकते हो कि बीच में कहीं कहीं पर जो रास्ता थोड़ा सा खराब है तो आपको वहां पर थोड़ा संबल के चलना होगा अगर आपके साथ में बुजूर्ग या बच्चे है तो आपको उनका थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा बाकी अभी हम जो आये हुए यह डिसमबर का समय है तो अभी बारिश थोड़े टाइम पहले यहां पर गई है लेकिन फिर भी ज़्यादा पानी ही नहीं है यहां पर मतलब कोई जो हमने यहां के जो चित्र देखे थे या वीडियो देखे थे वैसा यहां पर अभी कुछ भी नहीं है सब कुछ सुखा है लेकिन फिर भी थोड़ी सी हर्याली है दूसरी आपको यहां पर एक बात ध्यान दखनी है कि अगर आप यहां पर आते हो तो आपको अपना खाने पीने का सामान अपने साथ में रखना है क्योंकि यहां पर आसपास कोई जादा इसी खाने पीने की दुकान या होटल नहीं है अभी यह जो हम उपर की तरफ जा रहे तो यहां पर एक उपर थोड़ा सा मैदान जैसा बना हुआ है तो अभी हम वहां पर जाके देखते हैं कि चलो क्या है और यह सामने की तरफ कुछ जंडे लगे हुए है शायद वहां पर कोई मंदीर है जैसा कुछ है तो चलिए देखके पता करते कि क्या है वहां पर यहां पर आपको थोड़ा सा सावदानी से चलना पड़ेगा क्योंकि यहां पर कोई रास्तार नहीं बना हुआ है आपको इनी पत्री ले रास्ते से ही होकर आगे बढ़ना है जैसे हम यह एक लैटफॉम पर पहुंचे तो यहां पर एक चुटा सा मूर्ती है नहीं अंदर यहां पर कुछ गुफा जैसा भी बना हुआ है तो चलिए देखते गुफा में क्या है अच्छा यह गुफा के अंदर भी एक चोटी सी कुछ मूर्ती स्थापित है यहां पर प्लाइनिंग है यहां पर आने का तो बारिश के समय आएंगे तो अच्छा होगा और अभी एक रास्ता यहां से नीचे की तरफ जाता है तो अभी हम वहां पर जाएंगे क्योंकि वहां पर कुछ और गुफाए है जैसे आप देख सकते हो कि इसमें उतरना थोड़ा मुश्किल है लेकिन फिर भी मेरा बेटा तो उतर गया है क्योंकि उसे तो हर जगे पर मज़ा आता है उसने भी हन्मान जी के दर्शन किये और अभी हम बाहर के और आएंगे और नीचे जाएंगे और यह हम नीचे की और आगे दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि यहां पर भी छोटी छोटी गुफाएं बनी हुई है और उसी में से एक गुफा के अंदर यहां पर एक और कुछ मंदीर है और इसी मंदीर को हाथी नहीं माता कहा जाता है जहां पे आप देख सकते हो कि एक छूटा सा गुल पत्थर जैसा है और उसके पीछे की तरफ एक शिवलिंग है और इसी जगे को हाथी नहीं माता कहा जाता है अगर आप बारिश में आओगे तो यहां पे चारो तरफ से पानी गिर रहा होता है अभी जहां पे कुछ पानी ज करेता है तो अभी हम यहां से जा रहे है जंड हनुमान मंदिर जो करीबन 33 किलो मीटर दूर है और वह एक जांबू घडा वाइल लाइफ सेंचूरी जो अभियारन्य कहते हैं जांबू गोडा अभियारन्य के अंदर के स्थित है यहां पर एक इसे छोटे से सब गाउं जैस करें अबाई आप मंधिर में चड़ांने के लिए अगर आपको लेना है क्योंकि हम पे हनमान जी का मंदिर है तो वहाँ पे तेल चड़ाने की प्रता होती है तो यहां पर ही कुछा मंदिर सुबह चय जिसका निर्मान जी की बहुती विशाल प्रतिमा है जो जिसका निर्वान भीमने स्वयम अपने हाथों से किया था कि यहां पर ऐसे बंदर आपके हाथ में अगर कुछ थैली वेली है तो चिनने की कोशिश करेंगे लेकिन आपको परेशान होने की जरूत नहीं है ज्यादा तर वह आपको कोई हानी नहीं पहुंचाएंगे उपर चड़ते समय आपको यह जो पुराने समय की कुछ मतलब आर्टिफेक्स यहां पर रखे हुए दिखेंगे जो बताता है कि मतलब यह जो जगे यह काफी पुरानी है और मतलब एक पुरातन समय का यह एक स्थान है अलकि अभी इसका इतना विकास नहीं हुआ है लेकिन फिर भी जो सुविदा है वो बेजिक सुविदा यहां पे सारी है आपको खाना पीना सब मिल जाएगा अलकि ये जंगल के अंदर होने की वज़े से यहां पर आपको रुकने की जो मतलब वो नहीं मिलती है अब रुक नहीं सकते हो यहां पर कुछ सीड़िया चटते ही आप उपर की और पहुँच जाते हो जहाँ पर सिर्थ है ये विशाल हनमान जी की मूर्ती जिने जंड हनुमान कहा जाता है और ये इनका एक काफी विशाल स्वरूप है तो आपको यहाँ पर एक बार इनके दर्शन करने के लिए जरूर आना चाहिए दोस्तो और जैसे ही दर्शन करके हम नीचे की और आए हमने देखा कि एक रास्ता कुछ पिछे की तरफ भी जा रहा है तो वहाँ पर कुछ पुछताच करके मैं पता चला कि वहाँ पर पिछे की तरफ भी दो तीन जगे है जो आप देख सकते हो जिन में से सबसे पहले तो ये एक छोटा सा मंदिर आता है ये एक शिवजी का पुराना मंदिर है जब हलाकि इसकी जो मतलब भी जो कंडिशन है ये कुछ खास अच्छी नहीं है लेकिन देखने से पता चलता है कि उस वक्त ये काफी भविय रहा होगा और उसके बाद जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो आपको दो रास्ते मिलेंगे एक रास्ता उपर की तरफ जाता है जहां पर एक भीम की घंटी करके एक जगा है जहां पर घंटी मनलब बजाने वाली घंटी नहीं है जो हम आटा पीछते हैं उसको भी घंटी कहते हैं और एक राइट साइड में रास्ता जाता है जहां पर एक कुवा है जिसे अरजुन का कुवा कहते हैं क्योंकि जैसे मैं आपको बता है कि पांडव जो भी अग्या तवास में थे तो यहीं पर रहे थे और जैसे आप आगे बढ़ेंगे यहां पर आपको कुछ एसी होटल जिखेंगी ढाबाट ऐसी जहां पर चूले पर बना हूँ आपको खाना मिलेगा जो यहां का ट्रेडिशन मंदीर बने हुए शायद यह कोई काल भेराव का मंदीर है और ऐसे ही रास्तों से आपको धीरे धीर आगे बढ़ना है करीबन आधा पौना किलो मीटर या किलो मीटर जितना रास्ता होगा थोड़ा सा उपर नीचे होते हुए आप आखिर में एक छोटे से प्लेस पे पहु किला नहीं सकता है तो हम भी यही सोच के आये थे कि बदलब बहुत लोगों ने इसे कोशिश किया था कि इसे हिला पाए लेकिन कहते थे कि भीम के अलावा इसे और कोई नहीं हिला पाता था मगर अभी तो इसको पूरा इस तरह से लोखंड की केज के अंदर बन कर दिया है अन्यत्या क्या लोग गुमाने के चक्कर में इसको काफी नुकसान पहुंचाने लगे थे तो एक सुरक्षा की दृष्टी से इसको अभी इस तरह से लोखंड के केज में रखा गया है ताकि इसको कोई नुकसान ना पहुंचा है और वहां से नीचे उतरने के बाद जैसे में आपको बताया था कि राइट साइड में एक कुवा है जिसे अर्जुन का कुवा कहते हैं जर असल इसके इसमें माना जाता है कि जब भी दृपदी को एक बार प्यास लगी थी तो अर्जुन ने यहां पर बांड चलाया था और उसी में से यह कुवा जो मतलब वहां पर पानी की धारा निकली थी और उसी से इस कुवे का निर्मान हुआ है मतलब इस तरह से यहां पर साइन बोड लगा हुआ है जहां पर इसका उल्ले किया गया है तो उससे हमें पता चला कि यह जो है यह अर्जुन के द्वारा निर्म पानी है और उसी के साथ हम हमारा आज का सफर यहां पर खतम करते हैं और अगले वीडियो में हम जा रहे हैं पोईचा नीलकंड धाम में जो कि एक स्वामी नायरेंड का काफी सूप्रसिद्ध मंदिर है और वहां पर हम आपको जो दर्शन करवाएंगे और उसका जो परिशार उसकी जानकारी देंगे तो हमारे साथ बने रहेगा दोस्तों डिस्कवर इंडिया बाई रोड पर धन्यवाद